इंडियन आर्मी अर्थात भारतीय सेना, भारतीय सेना के नए नोटिफिकेशन में आपका स्वागत है। इस नोटिफिकेशन के माध्यम से हम लोग जानेंगे, चर्चा करेंगे कि इस एप्लीकेशन को फॉर्म भरने के लिए, इसमें रिक्रूटमेंट लेने के लिए कौन-कौन सी महत्वपूर्ण योग्यताएं हैं, जैसे एज क्राइटेरिया क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और सिटीजनशिप क्राइटेरिया क्या है, लास्ट डेट क्या है, बिगिनिंग डेट क्या है। ये सारी महत्वपूर्ण जानकारियों के बारे में प्राप्त करेंगे, जिससे कि आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने में किसी तरह की परेशानी ना हो। तो वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हम लोग देख रहे हैं, ये जो वीडियो है वो वैसे लोगों के लिए है जो इंडियन आर्मी में अर्थात भारतीय सेना में जाना चाहते हैं, देश के लिए सेवा करना चाहते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि कौन-कौन से ज़रूरी अर्हताएँ हैं। तो जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं, ये जो एप्लीकेशन आया है वो इंडियन अनमेरिड मेल कैंडिडेट के लिए आया है, जो टेन प्लस टू पास हैं, वो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के साथ, और जो आई I T J E के मेंस एग्जाम में अपीयर हुए हैं। तो हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं और क्या-क्या चीज़ योग्यताएं हैं। एलिजिबिलिटी की बात कर ले तो नेशनलिटी जो है वो इंडियन अनमेरिड मेल होना चाहिए, जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं सिटीजनशिप ऑफ इंडिया। और बहुत सारे अन्य देश के जो लोग हैं वो दूसरे जगह से माइग्रेटेड हो गए हैं, तो उन वे भी फॉर्म भर सकते हैं। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप जो है इसे डाउनलोड कर लें और अच्छे से देख लें, ताकि आपको किसी भी तरह की जो है वो जानकारी छूट न जाए। अगर एक एक लाइन पढ़ेंगे, एक एक लाइन का डिस्कस करेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी बनेगी, तो इसलिए हम लोग महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में सिर्फ आगे बढ़ेंगे। अब हम लोग एज लिमिट की बात कर ले तो एज लिमिट जो है वो साढ़े सोलह साल से स्टार्ट होना चाहिए और साढ़े उन्नीस साल तक तो वो फॉर्म भर सकते हैं, जिसके अंतर्गत 2 जुलाई 2004 से पहले का उनका जन्म नहीं होना चाहिए और 1 जुलाई 2007 के बाद का जन्म नहीं होना चाहिए। इसमें क्या किया गया, अगर इससे पहले का जन्म है तो भी वो फॉर्म नहीं भर सकते हैं और इसके बाद का जन्म है तो भी नहीं फॉर्म भर सकते हैं, अर्थात ये इस क्राइटेरिया के अंतर्गत नहीं आएंगे और उनको स्ट्रिक्टली इस क्राइटेरिया का पालन करना है। अब हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। कैंडिडेट का जो डेट ऑफ बर्थ जो कैलकुलेट किया जाएगा, ये जो कैलकुलेट है उसमें जो मैट्रिक मैट्रिकुलेशन का जो या सेकेंडरी एग्जामिनेशन का जो सर्टिफिकेट है उसी के आधार पर उनका डेट कैलकुलेट किया जाएगा। उसके बाद हम लोग एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अंतर्गत उन्हें ten plus two P C M के साथ अर्थात फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ के साथ पास आउट होना चाहिए और दूसरा 60% से उनका इंटर में ज़्यादा मार्क्स होना चाहिए। And candidate must be appeared in I I T J E mains में उनका अपीयरेंस होना चाहिए, अर्थात वो इस परीक्षा में बैठे हैं, जो सेंट्रल लेवल की एग्जाम होती है इसमें वो बैठे हैं, ये कंपलसरी होना चाहिए। अब हम लोग मेडिकल एग्जामिनेशन और फिजिकल स्टैंडर्ड की बात कर ले तो आप W W W dot join Indian army dot N I C dot in पर जा कर के सारी अर्हताएँ को देख सकते हैं।
वैकेंसीज की जो संख्या है, यहाँ जो नंबर है वो हमारे पास 90 है, लेकिन जैसा ट्रेनिंग एकेडमी के कोर्स हैं उसके अकॉर्डिंग अगर वहाँ पर ये चेंज भी हो सकता है, जैसा ट्रेनिंग कैपेसिटी अगर वहाँ हो जाएगी तो ये चेंज भी हो सकता है। अब टाइप ऑफ कमीशन की बात कर ले तो ये 4 साल का कंप्लीट ट्रेनिंग है, कोर्स है, और इसके बाद आपको अगर अच्छे से आपका ट्रेनिंग पूरा हो गया तो आपको परमानेंट कमीशन अर्थात परमानेंट अस्थायी तौर पर आपको आर्मी रैंक में अर्थात लेफ्टिनेंट के पद तक आप जा सकते हैं। ट्रेनिंग जो है वो टोटल 5 साल की है। इसमें बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग है, टेक्निकल ट्रेनिंग है, अवार्ड ऑफ डिग्री है, जैसा कि हम लोग देख रहे हैं मिलिट्री ट्रेनिंग है, टेक्निकल ट्रेनिंग है, अवार्ड ऑफ डिग्री है, ये सब की सारी जानकारी आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। कॉस्ट ऑफ ट्रेनिंग की बात कर ले तो यहाँ कॉस्ट ऑफ ट्रेनिंग है, है ना, इसको भी आप देख लीजिएगा। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, promotion criteria and salary structure. तो प्रमोशन क्राइटेरिया जो है, आप प्रमोशन होकर के बहुत अच्छे अच्छे पोस्ट पर जा सकते हैं। Lieutenant, captain, major, lieutenant colonel, colonel T S, colonel, brigadier, major, general, ये सब पोस्ट पर आप जा सकते हैं। अब पे स्केल की बात कर ले तो लेवल 10 है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ अलग-अलग जो रैंक है उनके लिए अलग-अलग यहाँ पर सैलरी बनाई गई है। सैलरी जो चार्ट है इसको आप देख सकते हैं। उसके बाद बहुत सारे यहाँ पर जो है आप लोगों को बहुत सारे जो है टीए है, डीए है, बहुत सारी चीज़ है, उसको आप देख सकते हैं आगे। बच्चों के लिए भी है चिल्ड्रन एजुके-, एजुकेशन अलाउंसेस 2250 रुपये पर मंथ जो है आपके बच्चे के लिए जो है वो दिए जाएंगे नर्सरी टू ट्वेल्व क्लास तक। और हम लोग इसमें आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग अप्लाई कैसे करें, तो अप्लाई के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आप जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन जो W W W dot join Indian army dot N I C पर जा करके आप इसको कर सकते हैं। उसके लिए जो ज़रूरी अर्हताएँ हैं उसको हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला है आपका टेंथ का सर्टिफिकेट आपके पास और मार्कशीट जो है वो ओरिजिनल डेट ऑफ बर्थ जो शो कर रहा है उस वो होना चाहिए। टेंथ क्लास ट्वेल्व का सर्टिफिकेट और पास मार्कशीट इन ओरिजिनल और ID proof, original copy of result, IIT JEE mains, ये सब जो है आप लोग के पास होना चाहिए, है ना। उसके बाद the second copy of print out on the online application is to be retained by the candidate for his reference. There is no need to send any hard copy of application print out directorate general of recruiting. तो आप लोग को कोई प्रिंट अपने लिए रख लेना है, है ना, और ऐसा कोई हार्ड कॉपी नहीं भेजनी है।
Two self attested photocopies of the certificate mention as the S C R above will be the submitted time of interview. Interview के टाइम जो है वो सारे चीज़ें अभी बात किए उसको देने हैं। 20 कॉपी जो है वो attested PP passport size photocopy photograph को आप लोग को देने हैं। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि कैंडिडेट को एक ही फॉर्म, ऑनलाइन फॉर्म जो है वो भर सकते हैं, ज़्यादा अलाउ नहीं है, अर्थात तो उनकी जो योग्यताएं हैं वो कैंसिल कर जाएगी, वो इस परीक्षा में वो नहीं बैठ पाएंगे। अब हम लोग आगे देखते हैं सिलेक्शन, सिलेक्शन प्रोसीजर की हम लोग बात कर ले तो shortlisting of application, shortlisting of applications मतलब हो गया कि जितने भी यहाँ पर जो एप्लीकेशंस होंगे, है ना, वो उनके पास राइट है, इंडियन आर्मी के पास राइट है कि आपको किसी भी रीज़न बताए बिना आपको रिजेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट जो होंगे उनको central allotment will be intimated to the candidate via their emails, है ना, तो उनको ईमेल के द्वारा उनको मैसेज जाएगा। After allotment the selection centre from SSB date will be the allotted of the candidate. तो उनको जो है वो सिलेक्शन सेंटर जो एसएसबी के द्वारा जो डेट निर्धारित होगा वहाँ पर दिया जाएगा और शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को, को ही ये सब इंटरव्यू में आने का, रिटर्न में आने का उनको मौका मिलेगा। Candidate will be the put through the two stage selection procedure. उनके दो स्टेज में इनको जो है वो सिलेक्शन होगा। Those who clear the stage one will go stage two, पहले स्टेज गो वन, उसके बाद stage two. Those who fail the stage one will be return on the same day, है ना, उनको जो फेल होंगे स्टेज वन में उनको रिटर्न कर दिया जाएगा। During SSB interview five days, है ना, पाँच दिन का इंटरव्यू चलेगा। And detail of the same available of the official website director general of recruiting, ये इसमें आपको पूरी जानकारी किस किस तरह की होगी वो दी जाएगी। इस तरह से लगभग लगभग हम लोग सारी जानकारी को प्राप्त कर चुके हैं, महत्वपूर्ण जानकारी को। आप बॉडी टैटूज़ के बारे में कुछ यहाँ पर लिखी गई है, है ना, तो जो इसमें इस साइट में आप जा करके कहाँ कहाँ पर बॉडी में अगर टैटू है तो वो मान्य है और कहाँ कहाँ पर नहीं है, इसके बारे में आप पूरी जानकारी इस साइट के माध्यम से आप प्राप्त कर सकते हैं। Change of interview date no request, है ना, जो इंटरव्यू का डेट है वो किसी भी हालत में आपका चेंज नहीं होगा। और ट्रैवलिंग अलाउंसेस की अगर हम लोग बात कर लेते हैं, ट्रैवलिंग अलाउंसेस जो है आपको इंटरव्यू के समय ए सी थ्री टीयर्स में आपको जो है वो दिया जाएगा, जो इंटरव्यू का टाइम रहेगा सिर्फ, इसको ध्यान रखिएगा आप लोग।
इस तरह से हमारा जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो डेट्स है वो हम लोग का जो क्लोज हो रहा है 1 जून से वो स्टार्ट हो रहा है। जैसा कि हम लोग देख रहे हैं ये 1 जून 2023 से स्टार्ट हो जाएगा और 30 जून 2023 को ये ख़त्म हो जाएगा। तो इसी दौरान आप फॉर्म भर लें, लास्ट डेट का इंतज़ार ना करें, चूँकि साइट जो है वो क्रश हो जाती है, स्लो हो जाती है, जिससे जो हमारे अच्छे कैंडिडेट हैं वो भी फॉर्म नहीं भर पाते हैं और उनकी एज जो है वो क्रॉस कर जाती है। और जैसा कि हम लोग यहाँ फ़ी की बात नहीं किए, लेकिन फ़ी जो है वो किन्हीं के लिए नहीं, ना जनरल के लिए, ना एसटी के लिए, ना एससी के लिए, ना ओबीसी के लिए, किन्हीं के लिए फ़ीस नहीं है। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण बनी होगी। चूँकि वीडियो बनाने में पूरी सावधानी बरती गई है, एक एक शब्द को पढ़ना या एक एक शब्द को समझाना वो थोड़ा सा वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा, इसलिए हम लोग महत्वपूर्ण चीज़ों को हम लोग पकड़े हैं और आशा करते हैं कि वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी आप और अधिक जानकारी प्राप्त कर सक करना चाहते हैं तो इस नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड कर लें और जो W W dot Indian army dot जो है ना उस पर जा कर के आप इसको डाउनलोड कर ले और उसमें आप पूरी जानकारी ले लें। चूँकि ये सांकेतिक वीडियो है, इसके माध्यम से हम लोग जानकारी देते हैं कि नोटिफिकेशन आ गई है, आप जा कर के उसको इंटरटेन कर सकते हैं। तो अगर आप चैनल में नए हैं तो एक सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके। तो वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।